बड़ी कबर उत्तरप्रदेश से है जहां सपा कारलय के बाहर लगाए गए होडिंग्स को हटाए गए है तो बड़ी कबर आपको उत्तरप्रदेश से बता रहे हैं जहां सपा कारलय के बाहर लगे होडिंग्स को हटाए गए तो राजभर के खिलाफ लगाए गए यह बना किसी नेता की जानकरी की यो डिंग्स लगे थे तो सपा के युबा नेताओं ने ये होडिंग्स लगा थे बड़ी ख़बर आपको उत्तरफदेश से बता रहे हैं सपा कारले के बाहर लगे हुए होडिंग्स को हटाए गया है राजबर के खिलाफ यह होडिंग्स लगाई गई थी तो राजबर पर सपा कारले आने पर कतिबंद लगा था आपको दादे कि सपा के युवा नेताओं ने यह होडिंग्स लगाई थी तो बिना किसी नेता की जानकारी के यह होडिंस लगाई गय थी तो इस वक्षी बड़ी कबर आपको लखनों से बता रहे हैं जहां सफा कारले के बाहर लगे हुए होडिंस को उटाय गया आपको उतादे कि इन होडिंग्स में राजभर पर सफा कारल आने पर प्रतिबंद लगाए गया था तो राजभर के खिलाफ यह होडिंग्स लगाई गई थी आपको उतादे कि सफा के यूवा नेता ने यह होडिंग्स लगाई थी और बिना किसी नेता की जानकारी की यह होडिंग्स लगाई गई थी तो इसी कबड़ पर देखे जानकारी के हमाई साथ सही होगी अभिनाश जुड़ चुके हैं अभिनाश अगर बात करें तो जिस तरह के होडिंग्स लगाई गए थे हम देख रहे हैं कि अब उन होडिंग्स को हटा दे गाए दूसरी सबसे बड़ी बात ये कि बिना किसी बड़े नेता की जानकर की होडिंग्स लगाए गए थे देखे बिल्कुल आपको बता दे लगातार सुर्ख्यों में रहने वाले ओम प्रकास राजबर का आज समाजवादी पाल्टी का रहले के बाहर एक पोस्टर लगा देखा गया जिसमें लिखा हुआ था ओम प्रकास राजबर जी का समाजवादी पाल्टी का रहले में आना अनन पनन में यह जो पोस्टर है वहां से समाजवादी पाल्टी का रहने से तो हटा दिया गया है लेकिन अगर इस पूरे पोस्टर पर विवास की अगर हम बात करें तो सुहेल देव समाजवादी पाल्टी के अरुन राजभर जो की जो है ओम प्रकास राजभर के बेटे हैं उन्होंने समाजवादी पाल्ती पर हमला बोला है तमाम तरीके की गंबीर आरोब समाजवादी पाल्ती पर लगाए। मामला उस तरीके से उन्होंने अपने सब्दों में इस्तिमाल किया और बोला की लगातार जो समाजवादिक पाल्टी के लोग बाउखलाए हुए है और राश्टी अधिश अकलेश वियादों भी धबराए हुए है हमिनाश कुछ दिन पहले हमने डेवेट भी की थी अरुण राजभर के साथ और उन्होंने उस दोरान ये भी कहा था कि जब पिछले विनासभा चुनाब हुए तो उस समय अकलेश वियादब को ओवर कॉंफरेंट अगर ओवर कॉंफरेंट नहीं होता तो अकलेश वियादब उतरपदेश के सीम बनते हैं और यही कारण है और इसके लाब हमने ये भी देखा कि कहीं न कहीं ओपी राजभर की ब्युजेपी से जो नजदी क्या है वो सपा को रास नहीं आ रही है जी मुनको ठीक कहा आपने कि जिस तरीके से लगातार ओम प्रकास राजभर की नजदी की अब आत्री जंता पाल्टी में बर्षी दिख रहे हैं तो कहीं नहीं कहीं कह सकते हैं कि समाजवादी की तरफ से उन पर तरह तरह के कराद्य तरह के तंच कसे जा रहा हैं तो आग जिस तरीके से हमने देखा पोस्टर में सुहेल देव समाजवादी के राश्टी अध्यस ओम-ककास राजभर का समाजवादी की में प्रवेश बची से दिए उन दुसके तरब जो समाजवादिक पार्टी के जो सीज नेतर पे लेता हैं उनका एक बयान आता है कि हमारी जानकारी नहीं थी कि इस तरीके से पोस्टर लगाए ने तो कहीं ने कहीं कैसे से कि ये एक पोस्टर विवाद का विशय बना हुआ है अमीणाश ये निकल को समसे सामने आए थी कि जब ऊपी राजपर जो है वो उनका ये प्ले ही कोई भी पार्टी हो उत्तर पृटि त्रिशम चाहे वो सपहाओ लेकिन वहचार जो मिलते हैं अगर किसी ही पार्टी से तो हम जरूर्ण के साथ जाएंगे जी बिल्कुल आपने देखा होगा कि ओम प्रकास राजबर वहीं है जो 2022 विधान समाज चुनाओं में अकलिय स्यादों का मन्च प्राज़ा कर रहे थे और लगातार भाते जंता पाल्टी की कमिया गिना रहे थे वही ओम प्रकास राजबर है जिनका समाजवादी पाल्टी का समाजवादी पाल्टी के जो कारिकरता है रूप लाए हुए है जहां सपा कायरलाई के बाहर लगे हुए पोस्टर्स को खटा दिया है आपको नहीं कि इन पोस्टर्स में ओपी राजबर को सपा कारल में आने पर प्रतिबंद सम्ब्दित पोस्टर्स लगे हुए थे और अब इन पोस्टर्स को खटा दिया गहा है तो आपको दादे कि बिना किती शीट से नेत्रत की चानकारी के ये पोस्टर लगा गये थे और इसके बाद इन पोस्टर्स को का दिया क्या है